नमस्कार दोस्तों, मध्य प्रदेश मौसम चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मध्य प्रदेश में भोपाल समेत कई जगहों पर भारी बरसात हो रही है और कुछ ही घंटों के दौरान और भी ज्यादा बरसात होने की संभावना जताई जा रही है। कैसा रहेगा पूरे मध्य प्रदेश का मौसम, कब आपके यहाँ पर भारी बरसात होगी? अगर आप भी दोस्तों मध्य प्रदेश के जबलपुर, कटनी, भोपाल, सीधी, बड़वानी, ग्वालियर, धार, उज्जैन, हरदा, शिवपुरी, मंदसौर, रायसेन, राजापुर और विदिशा, अशोकनगर, श्योपुर, अशोकनगर, सतना, गुना, खंडवा, डिंडोरी, होशंगाबाद, सिंगरौली सहित किसी भी जिले, गांव या शहर में रहते हैं तो इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, इस चैनल को लाल वाला बटन दबाकर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में घंटे के आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दीजिए और हमें कमेंट करके बताइए कि आप मध्य प्रदेश के कौन से जिले, गांव या शहर में रहते हैं, यानी कि आप मध्य प्रदेश में कहां पर रहते हैं दोस्तों, कमेंट करके जरूर बताना। तो मौसम विभाग की ताजा जानकारी के मुताबिक एमपी में लगातार नदी नाले उफान पर है और भारी बरसात होने की संभावना जताई जा रही है। ताजा जानकारी के मुताबिक कुछ जगहों पर बिजली गिरने की चेतावनी जारी की गई है मौसम विभाग के द्वारा और सात संभागों में बिजली चमकने और गिरने के साथ अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग की मिली ताजा जानकारी के मुताबिक छिंदवाड़ा, सिवनी, मंडला, बालाघाट, देवास, शाजापुर, आगर, नीमच, मंदसौर समेत कई जिलों में भारी बरसात की चेतावनी है। वहीं प्रदेश के रीवा, सागर समेत कई जिलों में गरज चमक के साथ भारी बरसात हो सकती है। शहडोल, सागर, जबलपुर, इंदौर, उज्जैन, नर्मदापुरम, भोपाल, चंबल और ग्वालियर संभाग के जिलों में तथा जबलपुर, छिंदवाड़ा, सिवनी, मंडला, बालाघाट, देवास, शाजापुर, आगर, नीमच और मंदसौर जिलों में अतिवृष्टि बारिश होने की संभावना जताई जा रही है। मध्य प्रदेश में मानसून सक्रिय रहने के चलते आज राजधानी भोपाल सहित प्रदेश के कई इलाकों पर कहीं कहीं पर तेज वर्षा के साथ अधिकांश इलाकों पर भारी वर्षा का दौर जारी रहा। मौसम विभाग की मिली ताजा जानकारी के मुताबिक पिछले 24 घंटों के दौरान विभिन्न इलाकों पर रुक रुक कर बौछारें पड़ी तो कई जगहों पर भारी बरसात देखने को मिली है। मध्य प्रदेश के जबलपुर, सागर, नर्मदापुरम, भोपाल, चंबल और ग्वालियर संभाग के जिलों में अधिकांश स्थानों पर और रीवा और उज्जैन संभाग के जिलों में अनेक स्थानों पर, इंदौर संभाग के जिलों में कुछ स्थानों पर और वर्षा दर्ज की गई है। और ताजा जानकारी के मुताबिक पिछले चौबीस घंटों के दौरान नौगांव में उनसत्तर पॉइंट आठ, पचमढ़ी में पैंसठ पॉइंट चार, मंडला में पैंसठ, नर्मदापुरम अट्ठावन पॉइंट आठ, बैतूल में सैंतीस पॉइंट पांच, दतिया में छत्तीस पॉइंट आठ, सतना में पैंतीस पॉइंट चार, भोपाल में पैंतीस पॉइंट एक, उमरिया में बत्तीस पॉइंट आठ, रीवा में अठारह पॉइंट दो, रायसेन में तेरह, सागर में दस पॉइंट आठ, ग्वालियर में नौ, दमोह में आठ, सिवनी में सात पॉइंट छह, खजुराहो में छह, नरसिंहपुर में पांच, मलाजखंड में चार पॉइंट दो, गुना में चार पॉइंट एक, जबलपुर में तीन, सीधी में दो पॉइंट छह, रतलाम में दो, इंदौर में एक और उज्जैन में जीरो पॉइंट चार मिलीमीटर वर्षा जो है दर्ज की गई है। वहीं दोस्तों मौसम विभाग की माने तो जबलपुर में पूरे सात दिन तक भारी बरसात और बिजली चमकने के आसार है। कटनी में पूरे सात दिन तक अच्छी बरसात और बिजली चमकेगी। भोपाल में पूरे सात दिन तक भारी बरसात और बिजली चमकने के आसार और तेज हवाएं चलेगी। सीधी में दोस्तों पूरे चार से पांच दिन अच्छी बरसात और बिजली चमकने के आसार है। बड़वानी में चार से पांच दिन भारी बरसात होगी और बिजली चमकने के आसार काफी अधिक जताए जा रहे हैं। ग्वालियर में चार दिन छिटपुट, उसके बाद भारी बरसात और बिजली चमकने के आसार है। धार में पूरे सात दिन तक भारी बरसात होगी और बिजली चमकने के आसार है। उज्जैन में छह से सात दिन भारी बरसात और बिजली चमकेगी। हरदा में पूरे सात से आठ दिन भारी बरसात और बिजली चमकने के आसार है। शिवपुरी में छह से सात दिन भारी बरसात और बिजली चमकेगी। मंदसौर में अगले पांच दिन के दौरान अच्छी खासी बरसात और बिजली चमक सकती है।
रायसेन में पूरे सात दिन तक भारी बरसात होगी और बिजली चमकने के आसार काफी अधिक जताए जा रहे हैं। शाजापुर में पूरे सात दिन तक भारी बरसात और बिजली चमकेगी। विदिशा में छह से सात दिन भारी बरसात और बिजली चमकने के आसार है। श्योपुर में पूरे सात दिन तक भारी बरसात और बिजली चमकेगी। अशोकनगर में पूरे छह से सात दिन तीस के नीचे तापमान रहेगा और अच्छी बरसात और बिजली चमक सकती है। सतना में पूरे सात दिन तक भारी बरसात और बिजली चमकने के आसार है। गुना में छह से सात दिन भारी बरसात और बिजली चमकेगी। खंडवा में चार से पांच दिन भारी बरसात और बिजली चमकेगी। डिंडोरी में पूरे सात से आठ दिन भारी बरसात और बिजली चमकने के आसार है। होशंगाबाद में तेज हवाएं चल रही है, सत्ताईस अट्ठाईस के नीचे तापमान और अच्छी बरसात और बिजली चमकने के आसार है। सिंगरौली में पूरे सात दिन तक भारी बरसात और बिजली चमकेगी। उमरिया में छह से सात दिन भारी बरसात और तीस इकतीस के करीब तापमान रहेगा। रतलाम में चार दिन भारी बरसात और बिजली चमकने के आसार है। राजगढ़ में पूरे सात दिन तक भारी बरसात और बिजली चमकेगी। देवास में छह से सात दिन भारी बरसात और बिजली चमकेगी। छतरपुर में पूरे सात दिन तक भारी बरसात और बिजली चमकने के आसार है। अलीराजपुर में पूरे सात से आठ दिन भारी बरसात और बिजली चमकेगी। बुरहानपुर में छह से सात दिन भारी बरसात और बिजली चमकने के आसार है। भिंड में चार से पांच दिन के बाद अच्छी बरसात होगी। सागर में अच्छी बरसात होगी। नीमच में छह दिन भारी बरसात और दतिया में पूरे सात से आठ दिन अच्छी बरसात की उम्मीद है। पन्ना में चार दिन भारी बरसात के आसार है। सीहोर में पूरे सात दिन तक भारी बरसात होगी। रीवा में चार दिन भारी बरसात। सिवनी, शहडोल, दमोह, टीकमगढ़, झाबुआ, इंदौर में अच्छी खासी बरसात हो रही है। मुरैना में पूरे चार दिन छिटपुट के साथ अच्छी बरसात होगी। नरसिंहपुर में दो दिन के बाद भारी बरसात होगी। बालाघाट में पूरे सात दिन भारी बरसात। मंडला में पूरे सात दिन भारी बरसात। छिंदवाड़ा में भी अच्छी बरसात के आसार है और विभिन्न इलाकों का मौसम बदलेगा। तो यह था पूरे के पूरे मध्य प्रदेश का मौसम। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और आप मध्य प्रदेश के कौन से जिले, गांव या शहर में रहते हैं, यानी कि आप मध्य प्रदेश में कहां पर रहते हैं दोस्तों, कमेंट करके जरूर बताना।